हेलो दोस्तों दोस्तों मुझे बहुत सारे व्यूअर्स ने comment किया कि tata के intra v30 का कंपैरिजन वीडियो बनाइए महिंद्रा के bolero pik up के साथ। तो मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ Tata Intra V thirty versus Mahindra Bolero pickup B S six. दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोज़ आपको इसी तरह मिलते रहेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे दोनों मॉडल्स के कैबिन को। यहाँ पर आपको कैबिन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा। Tata intra v30 का कैबिन आपको फुली फॉरवर्ड कैबिन मिलता है, जो कि ठीक इंजन के ऊपर लगे रहता है, और महिंद्रा का जो कैबिन रहता है वो इंजन के पीछे होता है। इसके कारण महिंद्रा के कैबिन में बहुत ज़्यादा सेफ्टी रहती है। बाकी लुक वाइज दोनों ही कैबिन बेस्ट है। दोनों का जो फ्रंट का स्ट्रक्चर है वो काफ़ी अट्रैक्टिव है। दोस्तों इसके बाद हम देखेंगे दोनों गाड़ियों के इंजन को। बात करते हैं महिंद्रा बोलेरो पिकअप के इंजन के बारे में। जो महिंद्रा का bolero pik up 1.3 टन वाला मॉडल है, इसमें महिंद्रा का M two D I C R two point five litre का turbo charge 4 cylinder diesel engine लगा हुआ है। ये BS six technology के साथ आता है। इसका डिस्प्लेसमेंट पच्चीस सौ तेईस सीसी रहता है। अगर बात करें इसके मैक्सिमम पावर की तो ये पिछहत्तर हॉर्स पावर जनरेट करता है बत्तीस सौ आर पी एम में। वहीं इसका मैक्सिमम टॉर्क 200 न्यूटन मीटर रहता है 1400 से 2200 आर पी एम में। दोस्तों इसके मुकाबले हम tata मोटर्स के intra v30 के इंजन की बात करें तो इसमें 1.5 लीटर का डीजल इंजन लगा हुआ है, जो कि BS six technology के साथ आता है, और ये इंजन भी 4 सिलेंडर के साथ आता है। अगर बात की जाए इस इंजन के डिस्प्लेसमेंट की तो ये चौदह सौ छियानवे सीसी का डिस्प्लेसमेंट देता है। मैक्सिमम पावर इसके द्वारा 70 हॉर्स पावर की दी जाती है 4000 आरपीएम में। वहीं मैक्सिमम टॉर्क की बात करूं तो ये 140 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है 1800 से 3000 आरपीएम में। तो दोस्तों यहां पर आपको इंजन में बहुत ज़्यादा अंतर देखने को मिलेगा। पावर के मामले में लगभग लगभग दोनों बराबर हैं, बट टॉर्क और इंजन का जो सिलेंडर है और डिस्प्लेसमेंट है उसके मुकाबले महिंद्रा बोलेरो इससे काफ़ी आगे है। दोस्तों नेक्स्ट हम देखेंगे दोनों मॉडल्स के क्लच के बारे में। महिंद्रा का जो बोलेरो पिकअप मॉडल है इसमें आपको सिंगल प्लेट ड्राई क्लच मिल जाता है। वहीं जो tata का intra v30 मॉडल है इसमें single plate dry friction type clutch लगा हुआ है। दोस्तों नेक्स्ट बात करेंगे दोनों मॉडल्स के गियर बॉक्स के बारे में। महिंद्रा का जो बोलेरो पिकअप है इसमें आपको 5 स्पीड वाला सिंक्रोमेश 5 फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर के साथ गियर बॉक्स मिल जाता है। वहीं बात करें Tata intra v30 की तो इसमें आपको 5 स्पीड वाला मैनुअल गियर बॉक्स मिलता है। इसमें भी आपको 5 फॉरवर्ड गियर मिल जाते हैं और एक रिवर्स गियर मिलता है।
दोस्तों नेक्स्ट हम बात करेंगे दोनों गाड़ियों के स्टीयरिंग के बारे में। Mahindra Bolero Pik Up का जो 1.3 टन वाला मॉडल है, इसमें आपको पावर स्टीयरिंग मिल जाता है। साथ साथ कंपनी आपको इसमें मैनुअल स्टीयरिंग का ऑप्शन भी प्रोवाइड करती है। वहीं जो टाटा मोटर्स का intra v30 मॉडल है, इसमें आपको इलेक्ट्रिक असिस्टेड पावर स्टीयरिंग मिलता है, जो कि मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसमें हाइड्रोलिक ऑयल का कंजम्पशन बहुत कम होता है और ये भी ड्राइवर के लिए बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है। तो यहाँ पर आपको स्टीयरिंग में बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, अगर बात की जाए दोनों मॉडल्स के ब्रेक्स की, तो दोनों ही मॉडल्स में आपको हाइड्रोलिक ब्रेक्स मिल जाते हैं। दोनों ही मॉडल्स में आपको फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको ब्रेक्स में कुछ ज़्यादा मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। अगर हम बात करें दोनों मॉडल्स के सस्पेंशन के बारे में, महिंद्रा का जो बोलेरो पिकअप है उसमें रिजिड लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन लगा हुआ है। वहीं टाटा का जो intra v30 मॉडल है, इसमें लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन लगा हुआ है, जिसमें फ्रंट में पाँच और रियर में आठ लीप्स आती हैं। दोस्तों, अगर देखें दोनों मॉडल्स के टायर्स को, महिंद्रा का जो बोलेरो पिकअप 1.3 टन वाला मॉडल है, इसमें सेवन आर फिफ्टीन के बारह पी आर वाले टायर लगे हैं। वहीं जो टाटा का intra v30 मॉडल है, इसमें चौदह इंच के रेडियल ट्यूबलेस टायर लगे हुए हैं, जिनका एस्पेक्ट रेशियो जो होता है ये वाइडर होता है। तो यहाँ पर आपको टायर्स में थोड़ा सा अंतर देखने को मिलेगा। अगर बात की जाए दोनों मॉडल्स की सीटिंग कैपेसिटी के बारे में, तो आपको सीटिंग कैपेसिटी में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। महिंद्रा में भी आपको ड्राइवर के साथ एक को ड्राइवर के बैठने की व्यवस्था मिल जाती है और टाटा इंट्रा में भी आपको एक ड्राइवर और एक को ड्राइवर के बैठने की व्यवस्था मिल जाती है। तो सीटिंग अरेंजमेंट दोनों ही गाड़ियों में लगभग लगभग एक जैसा दिया गया है। दोस्तों, अगर बात की जाए दोनों मॉडल्स के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में, तो महिंद्रा का बोलेरो सत्तावन लीटर के टैंक के साथ आता है। वहीं जो टाटा का intra v30 मॉडल है, ये 35 लीटर के फ्यूल टैंक के साथ आता है। तो यहाँ पर आपको एक मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। महिंद्रा का जो फ्यूल टैंक है ये इंट्रा से काफ़ी बड़ा है। अगर दोनों मॉडल के वेट को देखा जाए, महिंद्रा का ग्रॉस व्हीकल वेट बत्तीस सौ पैंतालीस के जी है, टाटा intra v30 का ग्रॉस व्हीकल वेट पच्चीस सौ पैंसठ के जी है। वहीं महिंद्रा का पेलोड पंद्रह सौ के जी के करीब है और टाटा इंट्रा का पेलोड तेरह सौ के जी है। तो यहाँ पर आपको वेट में भी बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा। महिंद्रा की गाड़ी ज़्यादा वेट ले जाने में कैपेबल है। दोस्तों, नेक्स्ट मैं आपको बताऊंगा दोनों गाड़ियों के डायमेंशंस के बारे में। अगर व्हील बेस की बात की जाए तो महिंद्रा बोलेरो पिकअप का व्हील बेस बत्तीस सौ चौंसठ एम एम आता है। इसके चेसिस की लेंथ बावन सौ उन्नीस एम एम, चेसिस की जो विड्थ रहती है वो सत्रह सौ एम एम और इसकी जो हाइट रहती है अठारह सौ पैंसठ एम एम रहती है। वहीं लोड बॉडी की बात की जाए तो लोड बॉडी की लेंथ 2540 एम एम, विड्थ 1700 एम एम और हाइट 650 एम एम रहती है। अगर tata इंट्रा के व्हील बेस की बात करूं तो ये आपको 2450 एम एम का मिलता है। इसके साथ साथ इसकी जो व्हीकल की लेंथ रहती है चौवालीस सौ साठ एम एम रहती है। लोड बॉडी की लेंथ छब्बीस सौ नब्बे एम एम, लोड बॉडी की विड्थ सोलह सौ सात एम एम और इसकी जो अगर मैं फिट में बात करूं तो इसकी लोड बॉडी आपको 8.8 फीट इंटू 5.3 फीट मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको लोड बॉडी में भी मेजर डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। साथ साथ जो गाड़ी की ओवरऑल डायमेंशंस हैं उनमें भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। महिंद्रा की गाड़ी थोड़ा सा tata इंट्रा से इसीलिए लंबी है क्योंकि इसका जो कैबिन है वो इंजन के पीछे लगा हुआ है, तो इसके कारण इसकी गाड़ी की लंबाई tata इंट्रा से बहुत ज़्यादा है। दोस्तों अगर दोनों गाड़ियों के माइलेज की बात करूं तो महिंद्रा का जो बोलेरो पिकअप है 1.3 टन का, ये अप्रोक्सीमेटली 17.2 के एम पी एल का माइलेज देता है और जो tata का intra v30 मॉडल है ये अप्रोक्सीमेटली 18.2 के एम पी एल का माइलेज देता है। तो यहाँ पर आपको माइलेज में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलने वाला है। दोनों ही गाड़ियाँ लगभग लगभग एक जैसा माइलेज देती हैं और माइलेज कई बार बहुत सारे फैक्टर्स में डिपेंड करता है, जैसे कि ड्राइवर कैसे गाड़ी चलाता है, गाड़ी का मेंटेनेंस कैसा है और कि कैसी रोड में गाड़ी चल रही है। अगर दोनों मॉडल्स के प्राइस को देखा जाए, महिंद्रा का जो बोलेरो मॉडल है ये आपको 8.02 लाख से स्टार्ट होता है। वहीं tata का जो intra v30 मॉडल है ये 6.92 से 7.22 लाख में स्टार्ट हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर प्राइस में आपको महिंद्रा बोलेरो थोड़ा सा ज़्यादा लगेगी, बट इसमें tata इंट्रा के मुकाबले थोड़ा सा वेट ले जाने की कैपेसिटी और जो कैबिन में जो सेफ्टी के फीचर हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा हैं। और इसके साथ साथ ये इंडिया में इसकी जो सर्विस है लगभग लगभग आपको हर जगह में मिल जाती है। tata की सर्विस भी आपको हर जगह में अवेलेबल रहती है। तो दोस्तों ये था review Tata Intra versus Mahindra Bolero pickup. आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा और आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको भी ऐसा ही कोई कंपैरिजन वीडियो चाहिए तो आप मुझे comment सेक्शन में लिख सकते हैं। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।